Hello and welcome guys on my YouTube channel. तो गाइज क्या हाल चाल, उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप माइनक्राफ्ट के अंदर एक एमेथिस्ट फार्म कैसे बना सकते हो, जिससे आपको unlimited amethyst shard, amethyst cluster मिलेंगे, जिससे गाइज आप एमेथिस्ट के block, titan glass, spy glass जैसे आइटम्स बना सकते हो। तो गाइज इस फार्म को बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने वर्ल्ड में एक एमेथिस्ट जियोड फाइंड कर लेना है। और गाइज मैं इस वाले फार्म को अपने सर्वाइवल वर्ल्ड में ही बनाने वाला हूँ, क्योंकि मैंने अपने इस वर्ल्ड में पहले से ही काफ़ी सारे एमेथिस्ट जियोड फाइंड कर रखे हैं। आपको ये एमेथिस्ट जियोड किसी भी केव वगैरह ओशियन के अंदर आसानी से मिल जाते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने वर्ल्ड में किसी एमेथिस्ट जियोड को फाइंड कर लेना है। और गाइज ये मेरे इस सर्वाइवल वर्ल्ड की केव है, इसी के अंदर मैंने काफ़ी सारे एमेथिस्ट जियोड फाइंड कर रखे हैं। उन्हीं में से एक में आज मैं आपको फार्म बनाकर दिखाने वाला हूँ। तो गाइज आपको इस एमेथिस्ट फार्म को बनाने के लिए अपने एमेथिस्ट जियोड के पास आ जाना है। और गाइज आपको इस फार्म को बनाने के लिए किसी भी आइटम की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको एक डायमंड की पिकेक्स ले लेनी है, जिस पर सिर्फ फॉर्च्यून थ्री की इंचाइंटमेंट लगी हो। और गाइज उस वाली पिकेक्स पर एफिशिएंसी की कोई भी इंचाइंटमेंट नहीं लगी होनी चाहिए। और गाइज शायद इधर ही मेरे इस वर्ल्ड का एमेथिस्ट जियोड है, तो सबसे पहले मैं उसको फाइंड कर लेता हूँ। और गाइज ये रहा मेरे इस वर्ल्ड का एमेथिस्ट जियोड। तो गाइज सबसे पहले आपको जब आप अपने वर्ल्ड में इस एमेथिस्ट जियोड को फाइंड कर लो तो आपको इस एमेथिस्ट जियोड के अंदर जाना होगा। लेकिन गाइज आप डायरेक्ट इस एमेथिस्ट जियोड को इसके अंदर मत घुस जाना, आपको साइड से ब्लॉक्स तोड़ने हैं। और जब इधर किधर भी आपको इस एमेथिस्ट जियोड के अंदर जाने का रास्ता मिल ही जाएगा। तो गाइज आपको सबसे पहले इस एमेथिस्ट जियोड के साइड से ब्लॉक्स तोड़ने हैं और गाइज आपको उस रास्ते को फाइंड करना है जिधर से आप इस एमेथिस्ट जियोड के अंदर जा सको, क्योंकि गाइज ये एमेथिस्ट जियोड किसी ना किसी एक साइड से खुला होता है, आपको वो साइड ही फाइंड करनी है और आपको उधर से ही इसके अंदर जाना है। और गाइज ये एमेथिस्ट जियोड ज़्यादातर केव्स वगैरह के अंदर होते हैं। तो गाइज जब आप अपने एमेथिस्ट जियोड के पास जाओ तो आपको उस एमेथिस्ट जियोड के आसपास ढेर सारी टॉर्च बिछा देनी है, जिससे उधर कोई हॉस्टाइल मॉब स्पॉन ना हो, क्योंकि गाइज एक क्रीपर भी अगर आकर आपके जियोड में फट गया तो आपके फार्म का भारी नुकसान कर सकता है। अभी गाइज आपको अपने एमेथिस्ट जियोड के अंदर आ जाना है। और गाइज सबसे पहले तो आपको इस एमेथिस्ट जियोड के अंदर जितने भी ये क्लस्टर दिख रहे हैं इन सभी को गाइज आपको फॉर्च्यून थ्री की पिकेक्स से बड़ी आसानी से कलेक्ट कर लेना है। गाइज आपको इन एमेथिस्ट क्लस्टर को कलेक्ट करने के लिए, मतलब इनको इधर से तोड़ने के लिए सिर्फ फॉर्च्यून थ्री की ही पिकेक्स यूज करनी है, क्योंकि इससे आपको काफ़ी सारे एमेथिस्ट शार्ड मिलेंगे। और गाइज आपकी इस फॉर्च्यून थ्री की पिकेक्स पर कोई भी एफिशिएंसी की इंचाइंटमेंट ना लगी हो, क्योंकि इससे आपकी पिकेक्स की स्पीड बढ़ जाएगी, जिससे गाइज जब आप इन एमेथिस्ट शार्ड्स को कलेक्ट करोगे तो पिकेक्स की स्पीड ज़्यादा होने से इन एमेथिस्ट क्लस्टर के नीचे वाला ब्लॉक, जिसे बुडिंग एमेथिस्ट कह सकते हैं, वो टूट सकता है और इससे हमारे इस एमेथिस्ट फार्म में भारी नुकसान हो सकता है। तो गाइज आपको इस फार्म में सब कुछ बड़े ध्यान से करना है, बड़ी सावधानी बरतनी है। तो गाइज जियोड के अंदर से सभी एमेथिस्ट क्लस्टर यानी कि एमेथिस्ट शार्ड्स को कलेक्ट करने के बाद आपको इस जियोड के अंदर दो तीन टॉर्च प्लेस कर देनी है और अपने फार्म को बनाना स्टार्ट करना है।
और गाइज इस एमेथिस्ट फार्म को बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना, इस कंप्लीट एमेथिस्ट जियोड को तोड़ देना है, सिर्फ बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक्स को छोड़कर। अभी गाइज ये बुडिंग एमेथिस्ट क्या होते हैं मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज इस एमेथिस्ट जियोड के अंदर ये जितने भी क्रॉस वाले एमेथिस्ट के ब्लॉक है, मतलब गाइज जिन भी एमेथिस्ट ब्लॉक के ऊपर ये क्रॉस का साइन मतलब एक्स टाइप बना हुआ है, आपको सिर्फ इनको छोड़ देना है, इन्हीं को बुडिंग एमेथिस्ट कहते हैं। और बाकी इस कंप्लीट एमेथिस्ट जियोड को इधर से तोड़ देना है। लेकिन गाइज ध्यान रखना कि आप गलती से भी एक भी बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक को ना तोड़ दो, क्योंकि इन्हीं बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक के अंदर से ये amethyst क्लस्टर गिरो होते हैं और जिनको कलेक्ट कर कर हम एमेथिस्ट शार्ड कलेक्ट कर सकते हैं। और गाइज अगर आप मेरी मानो तो आप एक ऐसी पिकेक्स से इस एमेथिस्ट जियोड को तोड़ना जिसके ऊपर एफिशिएंसी की इंचाइटमेंट ना लगी हो, क्योंकि गाइज उस पिकेक्स से आप इस एमेथिस्ट जियोड को धीरे धीरे तोड़ पाओगे और गाइज आपका गलती करने का चांस नहीं होगा कि आप गलती से भी किसी भी एमेथिस्ट बुडिंग यानी कि बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक को तोड़ पाओ। क्योंकि गाइज ये बुडिंग एमेथिस्ट का ब्लॉक माइनक्राफ्ट का एक ऐसा ब्लॉक है जिसको हम ना तो सिल्क टच से कलेक्ट कर सकते हैं और ना इस बुडिंग एमेथिस्ट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाकर प्लेस कर सकते हैं। और अगर हम इस बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक को कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो ये टूट कर गायब हो जाएगा और फिर हमारे पास कुछ नहीं बचेगा। और गाइज इस एमेथिस्ट जियोड के अंदर जितने भी ये बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक हैं, आपको कोशिश करनी है कि इन सभी बुडिंग एमेथिस्ट के चारों तरफ के ब्लॉक्स को तोड़ दो, क्योंकि गाइज इस बुडिंग एमेथिस्ट के चारों तरफ दाएं बाएं ऊपर नीचे आगे पीछे सभी तरफ से एमेथिस्ट क्लस्टर गिरो होते हैं। मतलब गाइज जितना कि आप इस बुडिंग एमेथिस्ट के चारों तरफ को क्लियर करोगे उतने ज़्यादा इसके अंदर से एमेथिस्ट क्लस्टर गिरो होंगे और उतने ज़्यादा आपको एमेथिस्ट शार्ड्स मिलेंगे। अगर गाइज किसी बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक के साइड में कोई दूसरा बुडिंग एमेथिस्ट का ब्लॉक है तो गाइज आपको उसको रहने देना है, वरना आपको इन सभी बुडिंग एमेथिस्ट के चारों तरफ के ब्लॉक्स को क्लियर कर देना है। तो गाइज इस जियोड के अंदर के सभी बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक्स को बचाकर इस कंप्लीट एमेथिस्ट जियोड को तोड़ने के बाद आपको इस तरीके से एक रूम टाइप बना लेना है। और गाइज इस रूम में चारों तरफ आपको टॉर्चेस प्लेस कर देनी है जिससे इसके अंदर अंधेरा ना रहे। और गाइज इसी के साथ आपका ये एमेथिस्ट फार्म बनकर रेडी है। अभी गाइज जैसे ही इन बुडिंग एमेथिस्ट ब्लॉक के अंदर से ये एमेथिस्ट क्लस्टर गिरो होंगे तो गाइज आप इन एमेथिस्ट क्लस्टर को कलेक्ट कर लेना। अगर गाइज आप इन एमेथिस्ट क्लस्टर को सिल्क टच से तोड़ोगे तो आपको डायरेक्ट amethyst क्लस्टर मिलेंगे, जिनको आप बाद में भी फॉर्चून थ्री से माइन कर सकते हो और एमेथिस्ट शार्ड्स कलेक्ट कर सकते हो।
और गाइज़ आप इन छोटे वाले एमेथिस्ट क्लस्टर्स को मत तोड़ देना, क्योंकि इनको तोड़ने से आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये एमेथिस्ट क्लस्टर अभी बच्चे हैं, मतलब गाइज़ ये एमेथिस्ट क्लस्टर अभी छोटे हैं, इनको तोड़ने से आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो गाइज़ आपको इन एमेथिस्ट क्लस्टर को फुल गिरो हो जाने देना है, मतलब इन एमेथिस्ट क्लस्टर को पूरा पक जाने देना है, तभी आप इन एमेथिस्ट क्लस्टर को फॉर्चून थ्री से कलेक्ट करना। तो अभी गाइज़ इन बुडिंग एमेथिस्ट ब्लॉक के अंदर से ये एमेथिस्ट क्लस्टर गिरो होते रहेंगे और गाइज़ आप इनको तोड़कर एमेथिस्ट शार्ड्स कलेक्ट करते रहना। और गाइज़ इन बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक के अंदर से ये एमेथिस्ट क्लस्टर फिर से गिरो होते रहेंगे और इसी तरीके से ये प्रोसेस चलता रहेगा। वैसे तो गाइज हम इस एमेथिस्ट फार्म के अंदर एक रेडस्टोन सिस्टम बनाकर इस फार्म को ऑटोमेटिक फार्म बना सकते हैं, जिससे हमको इस फार्म के अंदर से इन एमेथिस्ट को कलेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ऐसा करने से गाइज हमारा ही नुकसान होगा, वो कैसे मैं आपको समझाता हूँ। तो गाइज ये हो गई एक फॉर्चून थ्री की पिकेक्स और गाइज इधर मैंने ये बना लिया एक छोटा सा रेडस्टोन सिस्टम वाला एमेथिस्ट फार्म, जिसके अंदर से इन एमेथिस्ट शार्ड्स को कलेक्ट करने का एकमात्र जरिया ये पिस्टन है। तो गाइज जब भी हम किसी एमेथिस्ट क्लस्टर को पिस्टन से तोड़ते हैं तो गाइज हमको उस एमेथिस्ट क्लस्टर से सिर्फ दो ही एमेथिस्ट शार्ड्स मिलते हैं। लेकिन गाइज अगर हम एमेथिस्ट क्लस्टर को फॉर्चून थ्री से माइन करें तो गाइज हमको उस एमेथिस्ट क्लस्टर से चार से सोलह के बीच में एमेथिस्ट शार्ड्स मिलते हैं। गाइज आपको पिस्टन से एमेथिस्ट क्लस्टर को तोड़ने पर हमेशा दो एमेथिस्ट शार्ड मिलेंगे, लेकिन गाइज अगर आप किसी एमेथिस्ट क्लस्टर को फॉर्चून थ्री से माइन करते हो तो गाइज आपको चार से सोलह के बीच में कितने भी एमेथिस्ट शार्ड्स मिल सकते हैं। अगर गाइज हमको फॉर्चून थ्री की पिकैक्स से इन एमेथिस्ट क्लस्टर को तोड़ने पर इन एमेथिस्ट क्लस्टर का सबसे कम अमाउंट यानी कि चार एमेथिस्ट शार्ड्स मिलते हैं, तब भी गाइज वो पिस्टन से तोड़े हुए एमेथिस्ट शार्ड्स का डबल अमाउंट होता है। इसलिए गाइज इस एमेथिस्ट फार्म को एक ऑटोमेटिक फार्म बनाकर कोई भी फायदा नहीं है। जितने एमेथिस्ट शार्ड्स आपको फॉर्चून थ्री की पिकैक्स से माइन करने पर पाँच मिनट में मिल सकते हैं, उतने एमेथिस्ट शार्ड्स आपको एक ऑटोमेटिक एमेथिस्ट फार्म में एक घंटे एएफके करने से भी नहीं मिलेंगे। तो गाइज आप इसी तरीके से फॉर्चून थ्री की पिकैक्स से इन एमेथिस्ट शार्ड्स को कलेक्ट करते रहना। अभी गाइज आपको दिखा दूं कि अगर आप गलती से भी एक भी बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक को तोड़ देते हो तो आपको क्या मिलता है। तो गाइज आप इधर से देखो, मैंने इधर इस बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक को तोड़ा और गाइज इसको तोड़ने पर हमको कुछ भी नहीं मिला, उल्टा ये बुडिंग एमेथिस्ट का ब्लॉक गायब और हो गया। अभी इस वाले ब्लॉक से हमको जितने भी एमेथिस्ट क्लस्टर गिरो होकर एमेथिस्ट शार्ड्स मिलते वो और अपने हाथ से चले गए। इसीलिए गाइज आपको गलती से भी किसी भी बुडिंग एमेथिस्ट के ब्लॉक को नहीं तोड़ना। और गाइज इसी के साथ अपना ये एमेथिस्ट फार्म बनकर रेडी है। आप भी इसी तरीके से एक एमेथिस्ट फार्म को बना सकते हो। अगर गाइज आपकी मर्जी हो तो गाइज आप अपने एमेथिस्ट फार्म को मॉडिफाई मॉडिफाई कर कर एक अच्छा सा डिजाइन दे सकते हो। जैसे कि गाइज मैं आपको अपने इस फार्म का डिजाइन दिखा देता हूँ। मैंने इसको एक ओशियन थीम का डिजाइन दिया है। आपकी जैसी भी मर्जी हो आप अपने फार्म को वैसा डिजाइन दे सकते हो, या गाइज आप इसको कोई भी डिजाइन दिए बिना भी रह सकते हो। बस आपका फार्म बनकर कंप्लीट हो गया, काफ़ी है। अभी गाइज आप भी इसी तरीके से अपने माइनक्राफ्ट के अंदर इस एमेथिस्ट फार्म को बना सकते हो। बाकी गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से इसको लाइक करना, चैनल पर नए हो तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.